वैसे आपके सामने पूरा का पूरा आंसर किया जाएगा। हमसे पहला प्रश्न जो दिया है ना, यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन दिया है। आंसर क्या है उसका, तो आंसर चौथा है। और जब आप पेपर देने गए थे तो आप भी चौथा ऑप्शन चूज किए थे, यहाँ पर चौथा लिखा गया है। भाई का देखो एक सही हो गया। और आपका पहलवान भाई यहाँ पर लिखा गया कि चूज ऑप्शन, तो पहलवान भाई भी तीसरा ही चूज किया था। जय हिंद एवरीवन। आप पूरे भारत में किसी भी राज्य से हो, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, अगर आप इस साल SSC GD का पेपर दिए थे तो ये वीडियो आपके लिए है। अभी SSC GD का Answer Key चेक होने लगा है, ठीक है ना। मैं आप लोगों को बिल्कुल आसान भाषा में बता दूंगा कि किस तरह से आप लोगों को अपना SSC GD का Answer Key चेक करना है। बोला गया है कि तीन तारीख से लेकर और दस तारीख से पहले ही आप लोग को अपना SSC GD का Answer Key चेक कर लेना है। SSC GD का Answer Key चेक करने के लिए आप लोगों को एक रोल नंबर लगेगा, जो रोल नंबर जैसे आपके एडमिट कार्ड में मिल जाएगा। आप लोग अपने एडमिट कार्ड में देखना ऊपर ही रोल नंबर लिखा गया है, तो उस रोल नंबर का जरूरत पड़ेगा। और आप लोगों का जो डेट ऑफ बर्थ है ना उसका जरूरत पड़ेगा, लेकिन उसमें स्पेस नहीं रहना चाहिए, वो मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। भाई का रोल नंबर और उसका डेट ऑफ बर्थ लिख के यहाँ पर रख चुका हूँ। किस तरह से Answer Key को चेक करना है, देखो सबसे पहले आप लोगों को गूगल पर आ जाना है। वैसे आप लोग जैसे एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाकर SSC GD का Answer Key चेक कर सकते हो, लेकिन उधर काफी सारे लोग कंफ्यूजन में पड़ जाते हैं। आप लोगों को कंफ्यूजन में पड़ने का जरूरत नहीं है। गूगल पर आकर आप लोगों को सरकारी रिजल्ट लिख के सर्च मारना है और जैसे ही गूगल पर सरकारी रिजल्ट लिख कर सर्च मारोगे तो आपके सामने ऐसा ऑप्शन से देखने को मिलेगा। तो आप लोग को सरकारी रिजल्ट पर नहीं क्लिक करना है, ये जो नीचे Answer Key लिखा गया ना, Answer Key पर आप लोग को क्लिक करना है। और जैसे ही Answer Key पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन देखने को मिलेगा। नीचे यहाँ पर लिखा गया कि SSC GD constable answer key 2024 है, तो यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है ना। इस पर आप लोगों को क्लिक करना है और जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करोगे वैसे डायरेक्ट आप लोगों के सामने ऐसा ऑप्शन से देखने को मिलेगा। अब आप लोग को सबसे नीचे चले आना है। जैसे इधर बताया गया कि कब से कब तक ऑनलाइन हुआ था, SSC GD का मतलब एप्लीकेशन फीस कितना था, उम्र कितना लगा था और किसमें कितना वैकेंसी है, वो सारी चीजें यहाँ पर बताई गई हैं। लेकिन आप लोग को नीचे चले आना है, ठीक है ना। इधर हाइट वेट के बारे में बताया गया है, चेस्ट के बारे में बताया गया है। नीचे देखो यहाँ पर लिखा गया है कि download answer key link activate soon, तो ये जो लिंक एक्टिवेट सून लिखा गया ना, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। और जैसे ही आप लोग लिंक एक्टिवेट सून पर क्लिक करोगे वैसे आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन से देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर क्या करना है, आपका जो SSC GD का एडमिट कार्ड है ना, उसमें जो आपका रोल नंबर लिखा गया है वो रोल नंबर यहाँ पर लिखना है। मैं पहलवान भाई का रोल नंबर यहाँ पर लिख देता हूँ। पहलवान भाई का रोल नंबर डाल चुका हूँ और पासवर्ड भी डाल चुका हूँ। पासवर्ड क्या रहता है, पासवर्ड आप लोगों का डेट ऑफ बर्थ ही रहता है। और डेट ऑफ बर्थ को किस तरह से डालना है, बीच में कोई स्पेस स्पेस नहीं डालना है। जैसे आपका डेट ऑफ बर्थ मान लो जैसे तीन चार दो हज़ार पाँच है, तो आप लोगों को कैसे डालना है, जीरो तीन फिर जीरो चार और फिर दो हज़ार पाँच करके ऐसे यहाँ पर पासवर्ड डालना है, ठीक है ना।
उसके बाद से लॉगिन पर क्लिक करना है, पासवर्ड डालकर क्लिक करोगे ना, वैसे आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन से देखने को मिल जाएगा। सबसे नीचे चले आना है, नीचे यहाँ पर लिखा गया है क्लोज, ठीक है ना, तो क्लोज पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप लोग क्लोज पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन से देखने को मिलेगा। तो अब आप लोग को ये जो हियर लिखा गया ना, हियर पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप लोग हियर पर क्लिक करोगे वैसे आपके सामने पूरा का पूरा आंसर किया जाएगा। अब कैसे देखना है कि मतलब आपका कौन सा प्रश्न सही है और कौन सा प्रश्न गलत है। देखो यहाँ पर सबसे पहला प्रश्न जो दिया है ना, यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन दिया है और इसका यहाँ पर लिखा गया कि चूज ऑप्शन, मतलब कौन सा ऑप्शन आप चूज किए थे पेपर में, ठीक है ना। और यहाँ पर आंसर क्या है उसका, तो आंसर चौथा है। और जब आप पेपर देने गए थे तो आप भी चौथा ऑप्शन चूज किए थे, यहाँ पर चौथा लिखा गया है, ठीक है ना। तो पहलवान भाई का देखो एक सही हो गया। और आपका यहाँ पर दूसरा दिया है, दूसरा आपका दिया है कि दिए गए विकल्पों में से निम्नलिखित श्रृंखला से लुप्त संख्या का चयन कीजिए। तो यहाँ पर मतलब जैसे तीसरा राइट आंसर है ना, इधर कौन सा पहलवान भाई चूज किया है, देखो पहलवान भाई यहाँ पर लिखा गया कि चूज ऑप्शन, तो पहलवान भाई भी तीसरा ही चूज किया था, उसका ये भी सही हो गया, ठीक है ना। अब यहाँ पर आपका नेक्स्ट दिया है, एक और प्रश्न दिया है, तो इसका आंसर यहाँ पर है, ठीक है ना, चौथा सही है। तो देखते हैं पहलवान भाई मतलब चौथा चूज किया था, देखो पहलवान भाई चौथा चूज किया था, तो ये भी पहलवान भाई का सही है। तो इस तरह से आप लोग अपना पूरा का पूरा जैसे Answer Key चेक कर सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पर जैसे पहला राइट आंसर है, लेकिन पहलवान भाई तीसरा चूज किया है, देखो यहाँ पर तीसरा चूज ऑप्शन लिखा गया है, तो समझो ये पहलवान भाई का खत्म हो गया, ठीक है ना, एक क्वेश्चन गलती हो गया। तो जो क्वेश्चन गलती होगा ऐसे आप लोगों को पता चल जाएगा, ठीक है ना। देखो यहाँ बारहवा में जैसे पहला आपका सही है और पहलवान भाई चौथा चूज किया है, ये मतलब मारा ही नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पर देखो खाली खाली ऑप्शन है, तो इसको पहलवान भाई टच ही नहीं किया है। तो इस तरह से आप लोग को अपना SSC GD का Answer Key चेक करना है। ये वीडियो उन सभी साथियों के पास शेयर कर देना जितने लोगों को SSC GD का Answer Key चेक करने नहीं आता होगा। ये वीडियो देखने के बाद सभी लोग आसानी से अपना Answer Key चेक कर लेंगे, ठीक है ना। और जितने साथी अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हो तो मेरा टेलीग्राम चैनल nilesh vlogs के नाम से है, मतलब इसका डायरेक्ट लिंक मैं अपने टेलीग्राम चैनल में दे दूंगा। वहां से आप लोग जब लिंक पर क्लिक करोगे ना तो रोल नंबर डालोगे, अपना डेट ऑफ बर्थ डालोगे और अपना SSC GD का Answer Key चेक कर लोगे, ठीक है ना। तो टेलीग्राम चैनल में आप लोग जुड़ जाना। चलो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।